तो अगर आपका बजट थर्टी थाउजेंड और आप देख रहे हो कि अच्छा कैमरा स्मार्टफोन जिसमें आपको अच्छी फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी का एक्सपीरियंस मिले, तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। इस वीडियो में हमने कंपाइल करी है पांच बेस्ट स्मार्टफोन की लिस्ट, साथ ही हमने इनको रैंक भी करा है। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो शुरुआत करते हैं एक ऐसे स्मार्टफोन से जिसमें आपको एक अच्छे कैमरा के साथ साथ काफी अच्छा परफॉर्मेंस भी देखने को मिल जाता है। इनफैक्ट इस लिस्ट का सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। और हम यहाँ पे जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है iQOO Neo 7। इस फोन के रियर में आपको 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलता है, 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ देखने को मिलेगा, 2 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को नहीं मिलता है। तो अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस को इस प्राइस रेंज पे नहीं देना थोड़ा डिसएडवांटेज है, मगर इसका जो प्राइमरी कैमरा है वो काफी अच्छा काम करता है। और साथ ही इस फोन के फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। इस फोन में आपको 6.78 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। साथ ही ये फोन पॉलीकार्बोनेट बैक के साथ आता है, मगर आपको ये चीप फील नहीं होगा, इसकी क्वालिटी डिसेंट है। बात करें परफॉर्मेंस की तो ये iQOO का पहला स्मार्टफोन है जिसमें आपको MediaTek Dimensity चिपसेट देखने को मिलता है। इसमें आपको MediaTek Dimensity 8200 प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा जो कि 4 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पे बेस है और इसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है 8,49,000। और अगर हम इसको कंपेयर करें स्नैपड्रैगन प्रोसेसर से तो ये स्लाइटली बेटर है स्नैपड्रैगन 870 से। इसमें आप पबजी न्यू स्टेट 90 FPS पे खेल पाएंगे। 5000 mAh की बैटरी देखने को मिलती है 120 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 10 मिनट इस फोन को 60% चार्ज करने में। पर एक डिसअपॉइंटिंग चीज ये है, ये गेमिंग सेंट्रिक फोन है मगर स्टिल इसमें आपको 3.5 जैक देखने को नहीं मिलता है, तो आपको लेटेंसी का थोड़ा इशू देखने को मिलेगा। इसके साथ ही इस फोन में आपको 8 5G बैंड देखने को मिल जाएंगे और ये स्मार्टफोन आउट ऑफ बॉक्स हमें एंड्रॉइड 13 पे देखने को मिलता है। और बात करें प्राइस की तो स्मार्टफोन को आप 30,000 में खरीद पाएंगे। अब बढ़ते हैं एक ऐसे स्मार्टफोन की तरफ जो कि आपको एक प्रॉपर फ्लैगशिप स्मार्टफोन की फील देगा। हम यहाँ पे जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है Nothing Phone 1। तो नथिंग ने यहाँ पे पिक्सल डिवाइसेस और आईफोन्स में जो डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है वैसा कुछ करने की कोशिश करी है। इस फोन के रियर में भी आपको डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है 50 प्लस 50 मेगापिक्सल का। इसमें आपको सोनी का MX766 सेंसर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको OIS का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, इससे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। और एक और अच्छी चीज कैमरा की यह है, इसमें आपको कोई भी फालतू का शूटिंग मोड देखने को नहीं मिलेगा जैसा कि हमें अदर चाइनीज ब्रांड्स में देखने को मिलता है। तो चीजें काफी सिंपल है। और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। यहाँ पे आपको सोनी का MX471 सेंसर देखने को मिल जाता है। इस फोन में आपको 6.55 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का ओलेड डिस्प्ले भी देखने को मिल जाता है। इसके प्रोटेक्शन के लिए गोरिल्ला ग्लास 5 दिया गया है। बात करें परफॉर्मेंस की तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन 778G प्लस प्रोसेसर देखने को मिलेगा। इसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है 5,41,000। 4500 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ। इसके साथ ही इसमें आपको वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। और फाइनली बात करें प्राइस की तो स्मार्टफोन को आप 30,000 में खरीद पाएंगे। अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के तीसरे नंबर के स्मार्टफोन की तरफ। और स्मार्टफोन में इस लिस्ट का सबसे हाईएस्ट मेगापिक्सल वाला सेंसर देखने को मिलता है जो कि है 200 मेगापिक्सल का। और हम यहाँ पे जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है Redmi की तरफ से Note 12 Pro Plus। इस फोन के रियर में आपको 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा। यह आता है सैमसंग के HPX सेंसर के साथ। साथ ही इसमें आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो देखने को मिलेगा। इसमें आपको ओएस का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, इससे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप, यहाँ पे आप फुल एचडी वीडियो ले पाएंगे 60 FPS पे। अब नजर डालते हैं इस फोन के अदर स्पेसिफिकेशंस पर, तो इस फोन में आपको 6.67 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और ये इस लिस्ट का इकलौता स्मार्टफोन है जिसके डिस्प्ले में आपको डॉल्बी विजन का सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस भी स्मार्टफोन में आपको काफी अच्छा देखने को मिलेगा। साथ ही ये फोन आता है एक सुपीरियर बिल्ड के साथ, इसमें आपको ग्लास बैक के साथ एल्यूमिनियम फ्रेम देखने को मिलता है। तो लुक्स और फील के मामले में स्मार्टफोन काफी प्रीमियम है, मगर परफॉर्मेंस आपको प्राइस के अकॉर्डिंग उतना अच्छा देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 1080 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है और 900 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है 120 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ। मगर स्मार्टफोन में कुछ कमियां भी है। ये 30,000 के प्राइस टैग पे आता है, मगर स्टिल इसमें आपको साइड माउंटेड फिल्म स्कैनर देखने को मिलता है और ये स्मार्टफोन अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ था, मगर स्टिल स्मार्टफोन में आपको आउट ऑफ the box Android 12 देखने को मिलता है। और बात करें प्राइस की तो स्मार्टफोन को आप 30,000 में खरीद पाएंगे। और मैं अपनी वीडियो में जितने स्मार्टफोन भी बताता हूँ इन सभी के बेस्ट बैंक लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ ताकि आपके लिए थोड़ी आसानी हो जाए स्मार्टफोन्स को परचेज करने में। अब बढ़ते हैं कैसे स्मार्टफोन की तरफ, जो कि थोड़ा पुराना है मगर इसमें आपको काफी अच्छा कैमरा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। हम यहाँ पे जिस फोन की बात कर रहे हैं वह है सैमसंग की तरफ से S20 FE 5G। इस फोन के रियर में आपको 12 प्लस 8 प्लस 12 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। यहाँ पे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 60 FPS पे और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 32 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और यहाँ पे भी आप 4K वीडियो ले पाएंगे 60 FPS पे। और ये दोनों ही कैमरा काफी कंसिस्टेंट रिजल्ट डिलीवर करते हैं। इवन S21 FE में भी यही कैमरा सेटअप यूज करा गया है। इस फोन में आपको 6.5 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। साथ ही इसमें आपको स्नैपड्रैगन 865 प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि पुराना बट एक फ्लैगशिप प्रोसेसर है। 4500 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ। और चार्जर के लिए आपको अलग से पंद्रह सौ रुपए खर्च करना पड़ेगा, क्योंकि इसके बॉक्स में आपको चार्जर देखने को नहीं मिलता है। साथ ही स्मार्टफोन में आपको IP68 की वाटर रेजिस्टेंस की रेटिंग भी देखने को मिल जाती है, जो कि जनरली आपको फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स में देखने को मिलती है। और फाइनली बात करें प्राइस की तो स्मार्टफोन को आप 29,000 में खरीद पाएंगे। तो अगर आपको एक अच्छा कैमरा एक्सपीरियंस चाहिए सैमसंग के भरोसे के साथ तो स्मार्टफोन के साथ आप जा सकते हैं। और अगर आप स्मार्टफोन को खरीद रहे हैं तो एक चीज का ध्यान जरूर रखें, इसमें आपको सिर्फ आप एक ओएस अपडेट देखने को मिलेगा। और फाइनली हम आ गए हैं अपने लिस्ट के नंबर 1 पोजीशन के स्मार्टफोन पे। इस स्मार्टफोन में आपको डिजाइन और डिस्प्ले तो उतना अच्छा देखने को नहीं मिलता है, मगर इसमें जो कैमरा है और कैमरा के फीचर्स हैं वो बहुत अच्छे हैं। और हम यहाँ पे जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है गूगल की तरफ से पिक्सल 6a। इस फोन के रियर में आपको डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, 12.2 मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा ओआईएस के सपोर्ट के साथ। तो यहाँ पे आपको नंबर्स उतने अच्छे देखने को नहीं मिले होंगे, मगर जो हमें बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलते हैं इस कैमरा से वो है गूगल की इमेज प्रोसेसिंग की वजह से। और इसमें गूगल ने जो टेंसर चिपसेट दिया गया है उसके वजह से आपको कुछ सॉफ्टवेयर फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि मैजिक इरेजर, जिससे आप फोटोज में से चीजों को डिलीट कर सकते हैं या फिर उनको हाइड कर सकते हैं। और इस कैमरा से आप 4K वीडियो ले पाएंगे 60 FPS पे। और इस फोन के फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 8 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप, यहाँ पे आप फुल एचडी वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। इस फोन में आपको 6.1 इंच का full H D plus OLED display देखने को मिल जाता है, तो इसमें आपको कोई भी हाई रिफ्रेश रेट देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही इसमें आपको गूगल का टेंसर चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि आपको पिक्सल सिक्स और सिक्स प्रो में भी देखने को मिलता है। इसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है six lakh eighty eight thousand, forty four hundred M H की बैटरी देखने को मिल जाती है एटीन वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ। आपको I P sixty seven की वाटर और डस्ट की रेटिंग भी देखने को मिल जाएगी, स्टीरियो स्पीकर भी देखने को मिल जाएगा, मगर यहाँ पे three point five M jack missing है। और स्मार्टफोन में आपको जुलाई 2025 तक ओएस अपडेट्स भी देखने को मिलेंगे। बात करें प्राइस की तो स्मार्टफोन को आप थर्टी वन थाउजेंड में खरीद पाएंगे। तो अगर आपको फ्लैगशिप ग्रेड की फोटोग्राफी करनी है तो पिक्सल सिक्स के साथ आप आंख बंद करके जा सकते हैं और इससे वीडियोग्राफी भी आप डिसेंट कर पाएंगे। मार्किस ब्राउनीज एक यूट्यूबर है, उसने अपने प्लेटफॉर्म पे एक ब्लाइंड टेस्ट कराया था स्मार्टफोन्स कैमरा का और पिक्सल सिक्स ने वहां पे एप्पल और सैमसंग के फ्लैगशिप्स को भी बीट कर रहा था। तो स्मार्टफोन में स्पेशली फोटोग्राफी आप काफी अच्छी कर पाएंगे। तो ये थे पांच best camera smartphone thirty thousand के प्राइस टैग पे। आप बताओ कि आप कौन से स्मार्टफोन के साथ जाना चाहते हो मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में। साथ ही वीडियो पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना और अगर आपको जानना है बेस्ट कैमरा फोन फोर्टी थाउजेंड के प्राइस टैग पे तो उस वीडियो को लिंक आपको इधर स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।